श्री गणेशाय नमः। श्री जानकी वल्लभो विजयते। श्री Ramcharitmanas सुंदरकाण्ड। तब देखी मुद्रिका मनोहर, राम नाम अंकित अति सुंदर, चकित चितव मुद्री पहचानी, हर्ष विषाद हृदय अकुलानी।
तब उन्होंने राम नाम से अंकित अत्यंत सुंदर एवं मनोहर अंगूठी देखी। अंगूठी को पहचानकर सीता जी आश्चर्यचकित होकर उसे देखने लगी और हर्ष तथा विषाद से हृदय में अकुला उठी।
जीती को सके अजय रघुराई, माया ते असि रचि नहीं जाई। सीता मन विचार कर नाना, मधुर वचन बोले हनुमाना।
वे सोचने लगी, श्री रघुनाथ जी तो सर्वथा अजय हैं, उन्हें कौन जीत सकता है और माया से ऐसी अंगूठी बनाई नहीं जा सकती। सीता जी मन में अनेक प्रकार के विचार कर रही थी। इसी समय हनुमान जी मधुर वचन बोले।
रामचंद्र गुण बर नहीं लागा, सुनतई सीता कर दुख भागा। लागी सुनई श्रवण मन लाई, आद्यु ते सब कथा सुनाई।
श्री रामचंद्र जी के वे गुणों का वर्णन करने लगे। सुनते ही सीता जी का दुख भाग गया। वे कान और मन लगाकर उन्हें सुनने लगी। हनुमान जी ने आदि से लेकर सारी कथा कह सुनाई।
श्रवणामृत जय कथा सुहाई, कई सो प्रकट तोत किन भाई। तब हनुमंत निकट चली गयऊं, फिर बैठी मन विस्मय भयऊं।
सीता जी बोली, जिसने कानों के लिए अमृत रूप यह सुंदर कथा कही, वह हे भाई प्रकट क्यों नहीं होता। तब हनुमान जी पास चले गए। उन्होंने देखकर उन्हें देखकर सीता जी फिर कर मुख फेर कर बैठ गई। उनके मन में आश्चर्य हुआ।
रामदूत मैं मातु जानकी, सत्य शपथ करुणा निधान की। एक एहे मुद्रिका मातु मैं आनी, दीन राम तुम कही सही दानी।
हनुमान जी ने कहा, हे माता जानकी, मैं श्री राम जी का दूत हूँ, करुणा निधान की सच्ची शपथ करता हूँ। हे माता, यह अंगूठी मैं ही लाया हूँ। श्री राम जी ने मुझे आपके लिए यह सहीदानी दी है।
नर बानरई संग कहु कैसे, कई कथा भई संगति जैसे।
सीता जी ने पूछा, नर और वानर का संग कहो कैसे हुआ? तब हनुमान जी ने जैसे संग हुआ था वैसे सब कथा सुना दी।
कपि के बचन सप्रेम सुनी, उपजा मन विश्वास। जाना मन क्रम वचन यह, कृपा सिंधु कर दास। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रव उस दशरथ अजिर बिहारी।
हनुमान जी के प्रेमयुक्त वचन सुनकर सीता जी के मन में विश्वास उत्पन्न हो गया। उन्होंने जान लिया कि यह मन, वचन और कर्म से कृपा सागर श्री रघुनाथ जी का दास है।
हरिजन जानि प्रीति अटिकाड़ी, सजय नयन पुलकावली बाड़ी। बूढ़त बिरह जलधि हनुमाना, भयउ तात मो कहूँ जल जाना।
भगवान का जन जानकर अत्यंत गाढ़ी प्रीति हो गई। नेत्रों में जल भर आया और शरीर अत्यंत पुलकित हो गया। सीता जी ने कहा, हे तात हनुमान, विरह सागर में डूबती हुई मुझको तुम जहाज हुए।
अब कहूँ कुशल जाऊँ बलिहारी, अनुज सहित सुख भवन खरारी। कोमल चित कृपाल रघुराई, कपि कही हेतु धरी निठुराई।
मैं बलिहारी जाती हूँ। अब छोटे भाई लक्ष्मण जी सहित खर के शत्रु सुखधाम प्रभु का कुशल मंगल कहो। श्री रघुनाथ जी तो कोमल हृदय और कृपालु हैं। फिर हे हनुमान, उन्होंने किस कारण यह निष्ठुरता धारण कर ली है?
सहज बानी सेवक सुखदायक, कबहु सुरति करत रघुनायक। कबहु नयन मम शीतल ताता, होई निरखि श्याम मृदु गाता।
सेवक को सुख देना उनकी स्वाभाविक बान है। वे श्री रघुनाथ जी क्या कभी मेरी भी याद करते हैं? हे तात, क्या कभी उनके कोमल सांवले अंगों को देखकर मेरे नेत्र शीतल होंगे?
बचनु न आव नयन भरे भारी, अह नाथ हो निपट बिसारी। देखी परम बिरहा कुल सीता, बोला कपि मृदु बचन विनीता।
मुंह से वचन नहीं निकलता, नेत्रों में जल भर आया। बड़े दुख से वे बोली, हा नाथ, आपने मुझे बिल्कुल ही भुला दिया। सीता जी को विरह से परम व्याकुल देखकर हनुमान जी कोमल और विनीत वचन बोले।
मातु कुशल प्रभु अनुज समेता, तब दुख दुखी सु कृपा निकेता। जननी जननी मानो जिय ऊना, तुम ते प्रेम राम के दूना।
हे माता, सुंदर कृपा के धाम प्रभु भाई लक्ष्मण जी के सहित शरीर से कुशल है, परंतु आपके दुख से दुखी है। हे माता, मन में ग्लानि न मानिए, मन छोटा करके दुखी न कीजिए। श्री रामचंद्र जी के हृदय में आपसे दूना प्रेम है।
रघुपति कर संदेशु अब सुनु जननी धरि धीर। अस कहीं कपि गद गद भयउ भरे बिलोचन नीर। मंगलभवनअमंगलहारी द्रवउसु दशरथ अजिर बिहारी।
हे माता, अब धीरज धरकर श्री रघुनाथ जी का संदेश सुनिए। ऐसा कहकर हनुमान जी प्रेम में गदगद हो गए। उनके नेत्रों में जल भर आया।
कह्यो राम वियोग तब सीता मोकहु सकल भये विपरीता। नव तरु किसलय मनहु किसानु काल निशा सम निशि शशि बानु।
हनुमान जी बोले, श्री रामचंद्र जी ने कहा है कि हे सीते, तुम्हारे वियोग में मेरे लिए सभी पदार्थ प्रतिकूल हो गए हैं। वृक्षों के नए नए कोमल पत्ते मानो अग्नि के समान, रात्रि काल रात्रि के समान, चंद्रमा सूर्य के समान।
कुबलय विपिन कुंत बन सरिसा वारिद तपत जेल जनु बरिसा। जे हित रहे करत तेहि पीरा उरग श्वास सम त्रिविध समीरा।
और कमलों के वन भालों के सम, वन के समान हो गए हैं। मेघ मानो खौलता हुआ तेल बरसाते हैं। जो हित करने वाले थे वे ही अब पीड़ा देने लगे हैं। शीतल मंद सुगंध वायु सांप के श्वास के समान जहरीली और गर्म हो गई है।
कहूँ त कछु दुख घटि होई काहि कहू ये जान न कोई। तत्व प्रेम कर मम अरु तोरा जानत प्रिया एक मनु मोरा।
मन का दुख कह डालने से भी कुछ घट जाता है, पर कहूँ किससे? यह दुख कोई जानता नहीं। हे प्रिय, मेरे और तेरे प्रेम का तत्व एक मेरा मन ही जानता है।
सो मनु सदा रहत तोहि पाही जानु प्रीति रसु तन माही। प्रभु संदेश सुनत बेदेही मगन प्रेम तन सुधि नहीं तेही।
और वह मन सदा तेरे ही पास रहता है। बस मेरे प्रेम का सार इतने में ही समझ ले। प्रभु का संदेश सुनते ही जानकी जी प्रेम में मग्न हो गई। उन्हें उन्हें शरीर की सुध न रही।
कह कपि हृदय धीर धरु माता सुमरि राम सेवक सुखदाता। उर आनहु रघुपति प्रभुताई सुनि मम बचन तजहु कदराई।
हनुमान जी ने कहा, हे माता, हृदय में धैर्य धारण करो और सेवक को सुख देने वाले श्री राम जी का स्मरण करो। श्री रघुनाथ जी की प्रभुता को हृदय में लाओ और मेरे वचन सुनकर कायरता छोड़ दो।
निशिचर निकर पतंग सम रघुपति बान कृसानु। जननी हृदय धीर धरु जरे निशाचर जानु। मंगलभवनअमंगलहारी द्रवउसु दशरथ अजिर बिहारी।
राक्षसों के समूह पतंगों के समान और श्री रघुनाथ जी के बाण अग्नि के समान है। हे माता, हृदय में धैर्य धारण करो और राक्षसों को जला ही समझो।
जय सिया राम।
जय सिया राम।
जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम।